नमस्कार मित्रों, आज का विषय है देव का काव्य सौंदर्य, बीए भाग द्वितीय। ऐसो जूहो जान तो कि जेहे तू विषय के संग, एरे मन मेरे हाथ पाँव तेरे तोर तो। आज लोहो कत नर नाहन की नाही सुनी नेह सुनी हारी हारी बदन निहोर तो। चलन न देतो देव चंचल अचल करी चाबुक चिताबनी मारी मुँह मोर तो। भारो प्रेम पाथर नगारो दे गरे सो बांधो, राधा और विरुद्ध के बारिधि में बोर तो। ऐसो जूहो जान तो कि जेह तू विषय के संग, एरे मन मेरे हाथ पाँव तेरे तोर तो। जी हाँ, देव का काव्य सौंदर्य ऐसा ही है। देव के काव्य सौंदर्य की यदि हम बात करें तो रीतिकालीन आचार्य कवि के रूप में देव का महत्वपूर्ण स्थान है। एक और रीति निरूपण में उनके आचार्यत्व की प्रतिष्ठा हुई तो दूसरी ओर वे श्रृंगार के रस सिद्ध कवि माने जाते हैं। रीतिकाल के जितने भी कवि हैं और उन्होंने श्रृंगार के जितने भी मनोहर वर्णन किए हैं उनमें देव का स्थान उच्च है। यदि हम रीतिकाल के श्रृंगारिक कवियों की बात करें तो घनानंद, मतीराम और बिहारी को छोड़ करके किसी भी कवि ने देव का जैसा श्रृंगार वर्णन नहीं किया। और रस संबंधी विवेचन को यदि देखें तो रसवादी परिचय, रसवादी जो प्रवृत्तियां हैं वो भी कवि देव के काव्य में उच्च स्तर की है। और उन्होंने अपने काव्य में रसोन्मेष का निर्वाह करते हुए देव ने कवि प्रतिभा का सफल परिचय दिया है।
कवि देव के काव्य की विशेषता को देख करके आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि देव का सा अर्थ सौष्ठव और नवोन्मेष बिरले ही कवियों में मिलता है। रीतिकाल के जो कवि हैं वे बड़े प्रतिभाशाली हैं, प्रतिभा संपन्न कवि थे, इसमें संदेह नहीं। देव की रचनाओं में कल्पनाओं की ऊंची उड़ान, अभिव्यंजना शैली भी सराहनीय है। सौंदर्यपूर्ण दृश्यों के अनेक मनोहर चित्र कवि देव ने उतारे हैं। ये कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। आचार्य या देव के आचार्यत्व के गुण को यदि हम देखें तो देव के काव्य में जो कलात्मकता है, जो भावुकता है, वो कवि कर्म के अनुसार उच्च स्तर की है। और ऐसी कलात्मकता और दूसरे कवियों में भावुकता, कलात्मकता, आचार्यत्व के गुणों से युक्त अन्य कवियों में कम पाई जाती है। उनके काव्य में कला पक्ष और भाव पक्ष दोनों का बड़ा अच्छा संयोग हुआ है। किसी भी कवि की काव्य प्रतिभा और उसकी यदि हम समीक्षा करें तो उनके जो भाव पक्ष हैं और कला पक्ष हैं, दोनों की तुलना करें तो भी देव कवि का जो काव्य है वो उच्च स्तर का है। भाव पक्ष जो होता है काव्य का, वो काव्य का प्राण तत्व होता है, उसकी आत्मा होती है, जबकि कला उसका बाह्य सौंदर्य होता है, उसका शरीर होता है। लेकिन भाव पक्ष और कला पक्ष ये एक दूसरे पर आश्रित है, एक दूसरे से संबंधित है। यहाँ यदि महत्ता की हम बात करें तो सर्वप्रथम कवि देव के काव्यगत जो भाव पक्ष है उसको हम देखें तो उनका जो प्रेम निरूपण है, जो संयोग श्रृंगार है, जो वियोग श्रृंगार है, जो प्रकृति चित्रण है, भक्ति भावना है, ये सब देख देखते ही बनता है।
प्रेम का जो विषय है वो देव का अत्यंत व्यापक और गहन है। बहुत कम कवियों में ये सांगोपांग रूप से देखने को मिलता है। भक्ति और प्रेम को विभिन्न आचार्यों ने अपने शब्दों में कई जगह पर एक माना है, किंतु आध्यात्मिकता के संपर्क में यदि कोई आकर के देखे तो प्रेम साधना है और जो साधनामय प्रेम है वो काव्य में चमत्कार लाता है और वो लौकिक प्रेम से भिन्न है। साहित्य शास्त्र के ग्रंथों में भी प्रेम का जो वर्णन किया है उसका स्वरूप बहुत कुछ सामाजिक है। और देव के काव्य में यदि प्रेम को हम देखें तो उनका जो प्रेम प्रेम जो निरूपण है वो आकर्षक रूप में है, उसमें आकर्षक बिंब दिखाई देता है। उनकी नायिका, उनके नायक प्रेम रीति में पल करके बड़े होते हैं, प्रेम रीति के अनुसार चलते हैं और वो पल भर के लिए भी विलग नहीं होना चाहते और एक दूसरे को ही वो अपने जीवन का सर्वस्व मानते हैं। पल न थिरात रीत नेह की नई नई। और प्रेम रीति प्रकृति के द्वारा उद्दीप्त होती है और मनुष्य उसमें आनंदित होता है। सहृदय रसिक भी प्रकृति के साथ मिलकर के आनंद अनुभव करता है। सुनी के धुनी चातक मोरनी की, सुनी के धुनी चातक मोरनी की, चहु औरनी कोकिल कुकिन सो, अनुराग भरे हरि बागन में, सखी राग तराग अचुकन सो। इसमें कवि देव ने प्रेम निरूपण में जो तन्मयता है उसका परिचय दिया है। यदि उनके प्रेम में संयोग की हम बात करें तो जो प्रेमी और प्रेमिका हैं वो एक दूसरे के संयोगी बन करके जब रस भोग करते हैं और एक दूसरे से संबंध स्थापित करते हैं, उसे संभोग या संयोग श्रृंगार कहते हैं। इनमें दोनों प्रेमी एक दूसरे के रूप गुण को देख करके आकर्षित होते हैं और फिर उस आकर्षण के अंत में उनका मिलन होता है। काव्य दृष्टि से यदि हम संयोग श्रृंगार को देखें तो रूप वर्णन, मिलन, उपवन विहार, ये जितने भी चित्रण हैं वो इस संयोग श्रृंगार के अंतर्गत आते हैं। तो देव ने भी रूप सौंदर्य को शुद्ध भाव से अपने काव्य में स्थान दिया है। देखत ही मो मन हरे, सुख अखियन सो देई, रूप बखाने ताही जो जग चेरी करी ले। आचार्य कवि देव रूप सौंदर्य के उपासक हैं। उन्होंने उनका मनोहर चित्र प्रस्तुत किया है। उनका एक उदाहरण है, आपस में रस में रहस विहस वन राधिका कुंज बिहारी, श्यामा सराहती श्याम की पागही श्याम सराहत श्यामा की सारी। एक ही दर्पण देखी कहे तिये, नीके लगो पिए प्यो कहे प्यारी, देवसु बालम बाल के साथ त्रिलोकमयी बलि है बलिहारी। तो जो नायिका का रूठ जाना और फिर नायक के द्वारा उसे मनाना और इस प्रकार की जो मधुर चेष्टाएँ कवि देव ने जो दिखाई हैं, वो ऐसे चित्र हैं जिनसे मिलन की मधुरता व्यक्त होती है, प्रदर्शित होती है। पीठी पीठी दे पीठी मरोरी के दीठी, सकोरी के सोह सो बोह चढ़ेबो, प्रीतम सो कवि देव रिसाई के पाई लगाई हिये सो लगिबो, तेरो री मोही महासुख देत सुधार सहु ते रसीलो रिसेबो। इसके अलावा श्रृंगार का जो एक प्रकार से योग जो पक्ष है, उसके भी देव ने बहुत ही सूक्ष्म चित्रण अपने काव्य में चित्रित किए हैं। प्रेम और विरह से संबंधित जो गहन अनुभूतियां हैं वो भी उनके काव्य में देखने को मिलती हैं।
जहाँ पर अतिशयोक्ति का प्रयोग यद्यपि उन्होंने नहीं किया है, लेकिन भावात्मकता की दृष्टि से, चमत्कार की दृष्टि से कवि देव उसे अछूते भी नहीं है। बालम विरह जिन जान्यो न जनक भरी बरी बरी उठे जर बरस बर्फाती है। बीजन डुलावती सखी जन तो शीत हूँ मैं, शीती के सराप तन तापन तरफाती है। देव कहे सासनी असुवन सुखात सुख, मुख निकले न बात ऐसी शीश की फर फाती है। लोटी लोटी परत करोट खाटी पाटी ले ले, सूखे जल सफरी जो सेफ के फर फाती है। इसमें जो विरह का ताप है वो अतिशयोक्ति का आश्रय नहीं लेकर के बल्कि सहज है। विरह ताप से नायिका की दशा शोचनीय है। उच्छ्वासों में आँसू सूख गए हैं, कंठ से आवाज़ नहीं निकलती है और चारपाई पर पड़ी हुई है, वेदना से एक तरह से तड़पाती है, तड़पती है। और जाड़े की रात में जो उसका शरीर है वो जाड़े की रात में भी तप रहा है और सारे शीतल उपचार भी वहाँ यहाँ पर व्यर्थ सिद्ध हो रहे हैं। तो इस प्रकार के जो स्वाभाविक रूप सौंदर्य या विरह के जो चित्रण कवि देव ने किए वो देखते ही बनते हैं। वो नायिका की वियोग दशा का मार्मिक चित्रण प्रस्तुत करते हैं। छोई सी छली सी छीनी लीनी सी छक्की सी छीन, जक्की सी चक्की सी लागी थकी थह रानी सी, बिंदी सी बांदी सी विष बूढ़ी सी बिहो विमोहित सी, बैठी बाल बालकित बिलोकत बिकानी सी। ये भी एक अत्यंत ही मार्मिक चित्रण जो विरहिणी का कवि देव ने किया है। यदि देव के प्रकृति सौंदर्य की बात करें या प्राकृतिक सौंदर्य को हम देखें तो यद्यपि उनका जो प्राकृतिक सौंदर्य वो परंपरागत है, इसके बावजूद उन्होंने आलंबन के रूप में प्रकृति प्राकृतिक सौंदर्य का जो वर्णन किया है, बसंत काल का जो वर्णन किया है, वो देखते ही बनता है।
माधुरी झोरनी फूलनी भोरनी, बोरनी बोरनी बेली बची है, केसरी किशु कुसुम करी, किरवार कनरनी रंग रची है। फूले अनारनी चमक डारनी, ले कचरा कचनारनी नेह तची है, कोकिल रागनी नूत परागनी, देखुरी बागनी फागु मची। बसंत का जो स्वाभाविक चित्रण यहाँ देव ने किया है, आकर्षक चित्रण। देव की यदि भक्ति भावनाओं को हम देखें तो उनके जो भक्ति से संबंधित जो पद हैं, जो छंद हैं, वो सूर और तुलसी की जो भक्ति है उसके समान हैं, लेकिन उन्होंने उनसे भिन्न रचनाएँ की हैं। भक्ति को अलग तरह से उन्होंने प्रस्तुत किया है। यद्यपि देव सगुण आराध्य के उपासक थे और कृष्ण भक्त थे, कृष्ण को विष्णु का अवतार मानते थे और मान करके उन्होंने एक तरह से कृष्ण की भक्ति की है। विदुर की भाजी बेर भीलनी के खाए विप्र, चाउर चबाए दूरे द्रौपदी के चीर में। इसके अतिरिक्त देव ने भक्त कवियों की तरह विषय वासनाओं में लिप्त अपने मन को फटकारा है और फटकारते हुए वो कहते हैं, ऐसो जो हो जानतो कि जेह तू विषय के संग, एरे मन मेरे तेरे हाथ पांव तेरे तोर तो। आज लोहो कत नर नाहन की नाही सुनी, नेह सो निहारी हारी बदन निहोर तो। चलन न देतो देव चंचल अचल करी, चाबुक चितावनी मारी मुँह मोर तो। भारो प्रेम पाथर नंगारो दे गरे सो भांदी, राधा वर विरुद्ध के बारिदी में बोर तो। तो देव की भक्ति भावना बड़ी निष्ठा और उनकी जो भक्ति के प्रति जो निष्ठा है उसको उन्होंने व्यक्त किया है। राधा कृष्ण के जो युगल है उनकी भक्ति के चित्रण भी उन्होंने किए हैं। हाय कहा कहो चंचल या मन की गति, सो मति मेरी भुलानी, तो समुझाए कि ये रस भोगन देवताओं तृष्णा बिनसानी। दाढ़ी में दाहक बतास सीता मधु, रुख पिए ओ पीयूष से पानी। पै न तरु तरुणी तिये के अधरान के, पीबे की प्यास बुझानी।
लौकिक वासना और विषय शक्ति का उन्होंने विरोध किया। वैराग्य जन मनोभाव, अतिशय राग की प्रतिक्रिया देव कवि में देखने को मिलती है।